हेलो फेंड्स आज हम कंपेर करेंगे बजाज की दो बाइक का दोनों बाइक बिल्कुल अलग तरीके से दिखाई देती है क्योंकि एक हमारे सामने खड़ी है बजाज की पलसर 150 जो कि यह स्टैंडर में है और दूसरी हमारे सामने जो बाइक खड़ी है यह है Avenger, Avenger 160 Street तो इसका बिल्कुल लुक अलग है यह है एक क्रूज बाइक है और इस बाइक को अगर हम देखते हैं तो यह एक मल्टी परपस स्पोर्ट बाइक है जिसको हर तरीके से इस्तमाल किया जा सकता है इसको भी हर तरीके से इस्तमाल किया जाता है लेकिन इसका लुक बिल्कुल डिफरेंट दिखाई देता है अगर हम एक जेनरेल 150 इसी बाइक के कंपेर में देखें तब आई आपको डिफरेंस बताते हैं कि अगर आप इन दोनों बाइक के बीच में कंफ्यूज हैं कि आपको पलसर 150 नॉर्मल ले लेना चाहिए या फिर आपको इस तरह की एक बाइक जो है वो अपने घर लेके आनी चाहिए तो इन दोनों में आपको क्या साइकोलोजिकल डिफरे या फिर इस बाइक का डिजाइन वो किस परपस से बनाया गया है क्यों लेना चाहिए उन सभी चीजों के बाड़े में बात करेंगे तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि इस बाइक को जो हम देखते हैं तो इस बाइक को सभी लोग चला सकते हैं आसानी से चला सकते हैं एक आम दिखने वाली बाइक है जो सभी जगा पर दिख जाती है आपको कि पलसर 150 CC या फिर इस तरह की डिजाइन सेग्मेंट का जो भी बाइक होता है जो भी बाइक आपको इस डिजाइन में मिलती है जैसे FZ हो गया, Extreme 160 हो गया इन सभी बाइक के अगर बारे में हम बात करें तो सबसे यही खास बात होती है कि यह बाइक जेनरल तोर पे सभी लोग इसको असानी से चला सकते हैं सभी के हाथ के में बैठी होई बाइक होती है मतलब सभी लोगों ने एक बार ना एक बार इनस तरह की बाइक जो है चलाई होती है लेकिन अगर यह बाइक अगर आप सब उनको जादा पसंद आती है आएक का जो है benefit कैसि और उस बाईक को लेने क्या benefit है उसके बारे में बात करते हैं तो इस्वाई का benefit ये है कि अगर आपकी सबसे पहला benefit और सबसे पहला अगर मैं एक बात पुलूम। जे से अपका assured में प्लिफीचन okay है और not हो जाएगा तो आप Avenger को अराम से चला सकते हैं कोई भी किसी तरह का दिक्कत आपको नहीं आता है लेकिन अगर आपकी height 5 फिट की है तो इस bike को चलाने में आपको दिक्कत आएगी आपकी height must be 5 foot 2 inch 3 inch से उपर होनी चाहिए तब pulsar 150 CC आपको जो चलाने में मज़ा आएगा दूसरी बात होती है ये आप समझ गये होंगे कि height का क्या difference आता है लेकिन maximum height का कोई limit नहीं है आप किसी भी height तक जाके जो है दोनों में से कोई भी bike चला सकते हैं अगर आपकी height ज़ादा भी है तो ऐसी कोई दिक्कत आपको नहीं आती है अगर second बात पर आते हैं तो अगर आप look के नजरी से देखेगा तो अगर आपको कोई ऐसी bike चाहिए जो कि साधारन look में आती हो और सभी लोग के पास हो और कोई बहुत ज़्यादा look से आपका मतलब नहीं रहता हो कि bike कैसी दिखती है नहीं दिखती है नजरीय से जो है 160 स्टीट की तरफ आप जा सकते हैं कि Avenger उस तरह की bike है जिसको हम बोल सकते हैं कि जहां भी खड़ी होती है जैसे भी खड़ी होती है थोड़ा अलग दिखाई देती है तीसरा point अगर हम देख लेते हैं city bike आप इसको बोल सकते हैं city में चलाना इसको आसान होता है जो इस design segment की bike बनाई होई होती है लेकिन अगर इस bike के बारे में अगर हम बात करते हैं तो ये bike एक tourer segment के हिसाब से बनाया होगा होता है क्योंकि इसका turning radius जाता होता है इसको एक बार जो है यूटन लेने के लिए ज्यादा जगा का demand होता है ज्यादा जगा खुजती है ये bike तो उस नजरी से हम देखे तो इस bike को highway ride के लिए ज्यादा माना जाता है अगर आप इसको highway पे लेके जाते हैं तो आपको इस bike को चलाने में बहुत ज़्यादा मजाएगा क्योंकि इसका seat और इसका pair रखने का जो design है क्योंकि pair यहाँ पे आपके होते हैं इस तरीके से आप देख सकते हैं तो आपको लगा जैसे कि आप गर में सोफे बेटके जो है वो bike चला रहे है तो इसका जो design है overall वो एक highway ride के लिए बनाया गया एक long tourer bike के तौर पे बनाया जाता है क्योंकि आप अगर fat boy भी देखिएगा Harley Davidson का तो उसका भी design कुछ ऐसा ही मिलेगा जो कि tourer के तौर पे जो है इस्तमाल की जाती है तो तूर अगर आपको करना है long tours, long rides लगातार करते हैं आप माली जी आपका घर कहीं दूर है जो कि आप एक weekly basis पे 100-200 km one-sided travel करते हैं और 200-300 km जो है वो travel करते हैं एक दिन में कभी-कभी तो और highway पे ज़्यादा चलाते हैं तो उस नजरिये से आपको avenger लेना चाहिए एक और point हम यहाँ पे add कर लेते हैं तो एक और point यह है कि अगर आप ऐसे रास्तों में रहते हैं जहां पे सरके खराब हों road खराब हैं और अक्सर खराब ही रहेंगे या फिर आप बहुत ज़्यादा गलियों में रहते हैं जहां गली बहुत ज़्यादा है बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी टर्न लेना पड़ता है उसमें बहुत सारे road breakers आते हैं तो उस नजरिये से अगर देखे तो इस तरह की आपको street bike लेनी चाहिए वो ज़्यादा कारगार है उन जगहों पे अगर उस नजरिये से अगर हम इस bike को देखते हैं तो ये bike जल्दी जल्दी मोरने के लिए जल्दी जल्दी road breaker पे फानने के लिए या फिर cross करने के लिए ये थोड़ा सा uncomfortable feel कराएगी क्योंकि इसका seat height कम है ground clearance तो same ही आपको मिलता है लेकिन ये bike जो है वहाँ पे थोड़ा सा क्योंकि जल्दी जल्दी मोरना है तो इस bike में city में थोड़ा सा वो difficulty आती लेकिन इस bike में आपको आसानी होगी उसके अलावा अगर power की बात करे तो street bike का power जो है वो local cities के लिए ज्यादा आपको ज्यादा अच्छा लगेगा ये bike जो है जल्दी pick up पकड़ी है जल्दी slow होड़ी है breaking performance ज्यादा अच्छा है जहां brake लगाते हैं वहीं पे bike जो है वो दब जाती है इस bike का ये खासियत होता है लेकिन अगर इस bike की ज्याद करें तो इस bike में आपको लॉंग आपको ब्रेक लगाना होता है तो थोड़ा सा लंबी दूरी ये तै करती है ब्रेक लगाने में प्लस इस iKA को दुरस में दबती है क्योंकि इसका जो आगे आप देख रहे हैं जो में कास्टरांगिल होता है जो आप देख रहे होंगे कि इसका ये तिर्कोना जो इस दरह से बन रहा है और इसका बन रहा यह थोड़ा सॉट सॉर्ट कास्टरैंग vos गी को तो जमीन को थोरा कम पकरता है, handling हलकी होती है, और आपकी बाइक ज़ादा stable होती है, प्लस इसका जो main होता है हमारा wheelbase, यानि इस चक्का के इस पॉइंट से जहां पे टैर पे गारी खरी होती है और यहां पे जहां पे टैर खरी होती है, इसको तो वील बेस हम कहते हैं, तो इसका वील बेस भी आपको बहुत जादा लंबा मिलता है, इसका वील बेस जो है वो इसके मुकाबले जो है वो छोटा नजर आएगा आपको, तो ये बाइक जो है वो लॉंग रोड ब्रेकर में निचे टकराने का खतरा भी रता है, या फिर आप फ्रेम पर बनाई गई है उस तरह की बाइक्स जो है आप प्रेफरेंस में अपने प्राइरोटी में रख सकते हैं अगर आपको ज्यादा ओफ रोडिंग करनी है तो उसके अलावा लास्ट पॉइंट पर हमाज आए तो वह होता है हमारा पावर तो पावर जो है इस बाइक में स्ट्रीट में जादा आपको महसूस होगी और इस बाइक को आप जब चलाते हैं तो इस बाइक में आपको पावर लॉंग रूट्स में हाईवे पे बहुत ज्यादा महसूस होगी जैसे ही आप किसी फोर लेन को पकरते हैं तो आपको एवेंजर जो है वो अमरित लगने पावर इसमें आपको ज्यादा महसूस होता है पुल्सर के मुकाबले मैंने यहां पर कोई भी टेक्निकल बाते आपको नहीं बताई है दोनों बाइक के बारे में ऐसी बाते बताई है जिससे आप अपना डिसीजन ले सकते हैं दाम के भी बारे में बात करेंगे तो प्राइ निन कहीं है कैसा आप यहां पे दिखाई दे रहा है यसमें आगे वला चकाहीं सिरीटा डिजाइन इसका इसका ऑवरल यह सारा मेटेरियली स्टिक जैसे इसको बजा रहा हूं में आप इसका सुन रहे होंगे और मैं इसको बजाओंतों का आपको sound में झोए उंतर नजर आत किस तरह की बाइक लेनी चाहिए पीछे कब इसका टार देख सकते हैं कैसा है तो अगर आप इन दोने में सो कोई भी बाइक लेना चाहते हैं तो अगर आप पतना से बिलॉंग करते हैं तो आप यहां पर आकर बाइक को देख सकते हैं या फिर पर्चेस कर सकते हैं बाबाई